नमस्कार दोस्तों, मैं Suvidha Gupta आज आपके साथ हूँ अपने एक नए ब्लॉग के साथ। एक मध्यम वर्गीय परिवार के लिए बजट देखना क्यों ज़रूरी है? क्या इसका इतना महत्व है? इसी विषय पर आधारित है मेरा आज का ब्लॉग। दोस्तों, अगर आपको मेरा यह ब्लॉग पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करिए। साथ ही बेल बटन ज़रूर प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। आइए सुनते हैं मेरा यह ब्लॉग जिसका शीर्षक है, मैं बजट क्यों देखूँ। परसों मेरे एक परिचित का फ़ोन आया। किसान आंदोलन की वजह से उनके यहाँ नेट नहीं चल रहा था, तो उन्होंने मुझसे पूछा, क्या आपने बजट देखा? मैंने कहा नहीं। नहीं सुनकर उनके तो आश्चर्य की सीमा ही नहीं रही कि ऐसा भी दुनिया में हो सकता है कि कोई बजट ना देखे। उन्होंने घोर निराशा और उत्सुकता से पूछा, क्यों? मैंने जवाब दिया, समय नहीं था। बस मेरा इतना कहना था, फ़ोन पर ही मुझे उनके हाव भाव से पता चल गया कि शायद मुझसे कोई बहुत बड़ा अपराध हो गया है। इससे पहले कि मैं अपनी स्थिति स्पष्ट करती, व्यस्तता के चलते उन्होंने गुस्से में फ़ोन रख दिया। मुझे बड़ा ख़राब लगा कि वाकई मैंने शायद बहुत बड़ा इवेंट मिस कर दिया और मेरा बजट ना देखना मुझसे मेरी साक्षरता के सब प्रमाण पत्र ना छीन ले, या इससे पहले कि मैं समाज में हंसी का पात्र बन जाऊं, झटपट सब काम छोड़कर टीवी की तरफ लपकी। पहली खबर यह आई कि सोना चांदी तांबा सस्ता हो गया है। दिल ने कहा, तूने तो वैसे भी कौन सा खरीदना था, जो है वह चोरी के डर से ही नहीं पहना जाता, सब लॉकर में पड़ा रहता है, तो तुझे क्या ही फ़र्क पड़ता है सस्ता हो या महंगा। और आजकल तांबे के बर्तन किसी मध्यम वर्गीय रसोई में कम ही दिखते हैं, क्योंकि दूसरे बर्तनों को ही संभालने में बहुत समय और एनर्जी लग जाती है। तांबे के बर्तनों को संभालना इतना भी सरल नहीं। उसके बाद आया कि इंश्योरेंस सस्ती हुई। सुनकर दिल को ऐसे राहत मिली जैसे पता नहीं कितनी चीज़ें इंश्योरेंस करवानी हो। फिर आई बिजली की बारी। खैर, बिजली तो रोज़मर्रा की ज़रूरत है। कितनी सस्ती हुई ज़्यादा समझ नहीं आया, पर हाँ, रूहानी सुकून ज़रूर मिला कि कुछ तो सस्ता हुआ है। यह अलग बात है बिजली विभाग की धांधली के चलते यह सस्ता होना आम आदमी को कितना नसीब हो या ना हो।
यह तो सब किस्मत की बात है, अब किस्मत पर किसका ज़ोर चलता है। फिर आया स्टील और स्टील के बर्तन सस्ते हुए। अब आप तो जानते ही हैं स्टील के बर्तनों का हाल, दादा खरीदे पोता बरते। अब रोज़ रोज़ तो हम स्टील के बर्तन खरीदने जाते नहीं। एक बार खरीद लिए तो उम्मीद है इस जन्म में तो पूरा साथ निभा ही देंगे। फिर स्टील के बर्तन सस्ते होने से आम आदमी को क्या ही ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। हाँ, जिन्होंने नई गृहस्थी बसानी हो उन्हें शायद थोड़ा फ़र्क पड़े। फिर आया नायलॉन के वस्त्र सस्ते हो गए हैं। तो आजकल कौन सा कपड़ा स्किन फ्रेंडली यानी शरीर के लिए आरामदायक है और कौन सा नहीं, सबको समझ आ गई है। जब समझ नहीं थी तब कुछ भी पहन लेते थे, लेकिन अब तो ज़्यादातर सूती कपड़े ही खरीदे जाते हैं। और जब से मिनिमलिज्म यानी न्यूनतमवाद समझ आया है तो बाज़ार जाने से वैसे ही कन्नी काटने लगी हूँ। यूँ भी इतनी महँगाई और बढ़ती उम्र में न्यूनतमवाद ही सुखी जीवन का आधार है। लाल रंग में डाउन हैंड आने लगा तो नज़र पड़ी क्या क्या चीज़ें महँगी हुई हैं। सबसे पहले नज़र आया छोले, काला चना, चना दाल, मटर आदि महँगा हुआ है। एक बार तो दिल को इतना ज़ोर का धक्का लगा कि क्या बताऊँ। तभी पति की बात जैसे आकाशवाणी की तरह कानों में पड़ी। जब भी बाज़ार सब्जी या किराने का सामान लेने जाती हूँ और कुछ भी महँगा दिखता है तो मैं अनायास ही कह देती हूँ कि यह तो बहुत महँगा है। तुरंत पति का जवाब आता है, तुमने कौन सा क्विंटल दो क्विंटल खरीदना है, ढाई सौ ग्राम या आधा किलो लेना नहीं और शोर इतना। और फिर मैं चुप करके जितना चाहिए होता है उतना खरीद लेती हूँ। अब ऐसा तो है नहीं कि छोले, काला चना, चना दाल या मटर खाने छोड़ देंगे। जितने के भी हैं मिलेंगे, लेने तो हैं ही। वैसे लगता है निर्मला जी को भी रसोई का सारा ही पता है। एक जैसी फैमिली के मिलते जुलते वालों का ही रेट बढ़ाया है। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक उत्पाद, मोबाइल, पेट्रोल, डीजल, सिल्क कपड़ा, ऑटो पार्ट्स आदि महँगे हुए। यह तो ज़्यादातर हर बार ही महँगे होते हैं और साल में कई बार होते हैं। इसमें नया क्या है? जब जिसको जो खरीदना है लोग खरीदते ही हैं। ज़्यादा से ज़्यादा थोड़ा रुक कर खरीद लेते हैं या एक दो ईएमआई फालतू दे देंगे। चाहे कोई चीज़ कितनी महँगी हो, अमीर लोगों को तो कोई फ़र्क पड़ता नहीं।
और रही बात गरीब की, उसको दो वक्त की रोटी ही नसीब हो जाए तो गनीमत है। उसके लिए तो यह सब चीज़ें टीवी पर आने वाले विज्ञापन मात्र हैं। बस सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है मध्यम वर्ग, और उसमें भी सर्विस सेक्टर पर ही दोहरी मार पड़ती है। बिजनेसमैन को तो दो नंबर का जहाँ से बनाना है वह बना ही लेता है। सर्विस सेक्टर वालों की तो सैलरी स्लिप भी खुली किताब है, जिसमें से सरकार ने तीस परसेंट अपना गिनकर काट ही लेना है। हम चाहे कितने ही पैर पटक लें। कभी कभी लगता है नौकरी पेशा मध्यम वर्ग की चमड़ी भी चिकनी हो गई है। बजट के बाद महँगी हुई चीज़ों का हफ्ता दो हफ्ता तो धक्का लगता है, फिर धीरे धीरे नए परिवेश में घर की अर्थव्यवस्था पटरी पर आने लगती है। अब आप ही बताइए, एक मध्यम वर्गीय नौकरी पेशा आदमी का बजट देखना क्यों ज़रूरी है, जब हमारे देखने और सोचने से कुछ बदलने वाला तो है नहीं, फिर अपना समय भी क्यों बर्बाद करना। आपके क्या विचार हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, इसी के साथ मैं अपनी लेखनी को यहीं विराम लगाती हूँ। अगले ब्लॉग में आपसे मुलाकात होगी। अगर आप यह ब्लॉग पढ़ना चाहते हैं तो ShuddhDesiThoughts on WordPress पर जाके पढ़ सकते हैं। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रही हूँ। धैर्य से मुझे सुनने के लिए आपका हार्दिक आभार। धन्यवाद।